नमस्कार, स्वागत आपका HaryanaNews 24 पे। मैं हूं Munna Lamba, मेरे सहयोगी हिमांशु लांबा के साथ। आज हम आपको एक ऐसी दबी हुई जीती जागती एक स्टोरी दिखा रहे हैं चमार रेजिमेंट की। आप लोगों को पता भी नहीं होगा चमार रेजिमेंट थी भी क्या, क्योंकि हमें ही नहीं पता था कि चमार रेजिमेंट भी थी कभी। हाँ जी, ये सच्चाई है, क्योंकि चमार रेजिमेंट भी थी अंग्रेज़ों के ज़माने में, और चमार रेजिमेंट ने भी काफ़ी फाइट की थी, लड़ाई की थी और देश को आज़ाद करवाने में अहम भूमिका निभाई थी। चमार रेजिमेंट के एक ऐसे योद्धा जिंदा हैं, जीते जागते, 106 वर्षीय हवलदार चुन्नी लाल। सैल्यूट करते हैं इस योद्धा को, जिनकी 106 वर्ष काफ़ी लंबी उम्र होती है। तीन बेटे हैं इनके और तीनों सही हैं, सलामत हैं और अपना काम करते हैं। 106 वर्षीय चुन्नीलाल जी से बातचीत करवाएंगे, कोशिश करेंगे करने की, लेकिन चुन्नीलाल हवलदार को आज तक मान सम्मान नहीं मिल पाया है। पूरे भारतवर्ष में चमार रेजिमेंट के इकलौते हवलदार चुन्नीलाल जी जिंदा हैं। ये वो शख्स हैं, लड़ाई तो लड़ी थी लेकिन आज भी 106 वर्ष उम्र पड़ाव पार कर चुके हैं और सही सलामत हैं। लेकिन सिर्फ हमारी मुहिम, हमारा दिखाने का मकसद इतना है कि हम किसी जात पात में भरोसा नहीं करते। भगवान ने इंसान बनाया एक, लेकिन हर जाति में हर आदमी में मेंटेलिटी एक नहीं होती और वो कहीं ना कहीं अपनी अपनी कास्ट के बारे में सोचते रहते हैं। लेकिन भगवान ने एक कास्ट बनाई है, एक रहें, संगठित रहें तो ही देश का विकास होगा। चुन्नीलाल जी के साथ बातचीत करेंगे, उनके बेटे के साथ बातचीत करेंगे और भी कई लोग उनसे मिलवाते हैं। मेरे साथ आप जाइएगा नहीं, क्योंकि चुन्नीलाल कई जगह सम्मानित हो चुके हैं बड़े-बड़े स्टेज पे। और चमार रेजिमेंट के बारे में एक किताब भी लिखी गई है, बहुत मोटी, काफी पेजों की किताब है, वो भी आप ले सकते हैं, पढ़ सकते हैं। एक इकलौते शख्स आज भी इसलिए जिंदा हैं कि काश कोई मंत्री, कोई मुख्यमंत्री, कोई प्रधानमंत्री आएगा और मेरा मान सम्मान करेगा। 106 बरस से बाट जो रहे हैं हवलदार चुन्नीलाल। तस्वीरों में दिखा दीजिए, चारपाई पे जरूर हैं, उठ नहीं सकते। इनके बेटे मेरे साथ, सर आप भी बैठ जाइए यहाँ पे।
ये उनके बेटे हैं मेरे साथ और चुन्नीलाल जी के बेटे हैं। पहले इनसे ही बातचीत करवा देते हैं और इनके पास पूरे तथ्य हैं, पूरे सबूत हैं। अगर सरकार ऐसे ऐसे लोगों का मान सम्मान किया है तो शायद ही चुन्नीलाल का भी ये सरकार सुनेगी और आखिरी वक्त में इनका जो सपना था वो पूरा होगा। सज़ा काटी, कोड़े खाए, बीस तीस किलो आटा रोज़ पीसते थे अंग्रेज़ों की जेल में, तो शायद ही प्रधानमंत्री मोदी जी सुनेंगे और इनको जाते जाते इनका वो मान सम्मान जरूर मिल पाएगा। जी क्या नाम आपका?
मेरा नाम धर्मवीर है, मैं भारतीय सेना में सर्विस करता हूं और चुन्नीलाल का सबसे छोटा बेटा हूं। जो मेरे को इनकी सेवा का सौभाग्य प्राप्त हुआ है, मैं इनकी सेवा करता रहता हूं। और मेरे को ये पता था, मेरे पिताजी ने आर्मी में सेवा करी है, मुझे नहीं पता था, कोई डॉक्यूमेंट भी नहीं था। 20 सितंबर सतानवे को मेरी माँ गुजरी थी। जब वो उसके दिन वगैरह शुद्ध हुए, उसके बाद उसकी संदूक खंगाली गई, उसके अंदर मेरे एक छोटी सी डायरी हाथ लगी थी, जो ये 1945 जो सेकंड वर्ल्ड वार था उसकी डायरी है। ये ये मेरे पिताजी के हाथ की डायरी थी। मैं इसके तहत हाँ मैं मैं ढूंढता रहा इनका, अभी कहीं कुछ मिले।
थोड़ा सा कैमरे में दिखाइए।
ये हवलदार चुन्नीलाल आर्मी नंबर पच्चीस पाँच इकसठ, ये पूरी बटालियन के इनके पास नाम नंबर हैं, हथियार इशू किए हुए हैं मेरे पिताजी के।
कितने नंबर बताए आपने इनके?
आर्मी नंबर है पच्चीस पाँच इकसठ,
पच्चीस पाँच इकसठ army number, Chamar battalion, Chamar regiment.
चमार First चमार रेजिमेंट के फर्स्ट हवलदार हवलदार चुन्नीलाल, सिर्फ हिंदुस्तान
Sir sir salute करते हैं। पूरे हिंदुस्तान में पहले हवलदार फर्स्ट चमार रेजिमेंट प्रथम बनी थी, उसके पहले हवलदार मेरे साथ जीते जागते सही सलामत मौजूद हैं।
पहला।
इन्होंने बड़ी नजदीक से शहीद सुभाष चंद्र बोस को भी देखा है, क्योंकि वो भी बताएंगे कि अंग्रेजों ने इनको क्या कहा और इन्होंने उस समय क्यों नहीं पकड़ा और क्यों नहीं गोली मारी, क्योंकि ये जेल जाना इन्होंने मंजूर किया। लेकिन सुभाष चंद्र बोस जी हमारे देश के प्रेरणा, ब्रांड एम्बेसडर और हमारे देश का मान सम्मान बढ़ाया, आज़ाद करवाया, उनको टच तक नहीं किया। जी अपना नाम क्या बताया?
मेरा नाम धर्मवीर है साहब।
तो ये जो डायरी में लिखा हुआ है आपके पिताजी का, तो ये अलग अलग नंबर लिखे हैं कहीं?
हाँ जी, अलग अलग पूरी बटालियन के नंबर हैं जो इनको ड्यूटी दी थी। एक हवलदार के जो कवरिंग में जो इतने जवान होते थे उनके सबके नाम नंबर हैं, उनको क्या क्या हथियार दिया गया था लड़ाई के टाइम में। ये कोहिमा इम्फाल में लड़ाई लड़ी इन्होंने।
कोहिमा और इम्फाल इसमें लिखा हुआ है।
इम्फाल, हाँ जी। नहीं, इसमें इसमें तो हथियार इशू हैं।
अच्छा, कौन से कौन से हथियार कुछ बता पाएंगे आप?
इसमें टू इंच मोटार है, पिस्टल है, राइफल है, ये सब के बट नंबर लिखे हुए हैं इनके अंदर। हाँ जी,
तो अब चुन्नीलाल जी के जो इशू हुए थे वो सारे लिखे हुए हैं।
हाँ इसीलिए इसमें लिखे हुए हैं साहब।
ओके, तो और कोई खास बात भी है इस डायरी में?
हाँ, इसमें कुछ डेट वगैरह से मेरे को भाई ये लगा है अगर भाई उन ये
तो ये देख पा रहे हैं हमारे साथ उनके परिवार के सदस्य बैठे हैं। 106 वर्षीय हवलदार चुन्नीलाल जी मेरे साथ उपस्थित हैं और यहाँ पे हमारे साथ कई और भी बुद्धिजीवी लोग मौजूद हैं। सिर्फ फ़र्क इतना है कि जो मान सम्मान मिलना था वो चमार रेजिमेंट जो प्रथम थी उसके आखिरी वारिस लगा लीजिए, आखिरी व्यक्ति लगा लीजिए, आखिरी मान सम्मान पाने वाला योद्धा लगा लीजिए, फाइटर लगा लीजिए, या फिर कुछ भी कह लीजिए, हमारे बीच उपस्थित हैं चुन्नीलाल जी के रूप में। और आखिरी वक्त में बड़ी आस है कि सरकार इसको बड़ा मान सम्मान जरूर देगी। सिर्फ मान सम्मान चाहिए इन लोगों को। ये पहले भी कहते हैं कि हमें ये मत मानिए कि हमें पैसा चाहिए कुछ, लेकिन इनके पिताजी को मान सम्मान मिल जाए इनके लिए बहुत बड़ी बात होगी। क्यों सर?
हाँ साहब, पैसे की हमें कोई भूख नहीं है, सिर्फ मान सम्मान की जरूरत है। और हमें इतना महसूस हो रहा है कि बाकी ये जो इस टाइम जो सरकार है इन्हें बहुत दबे कुचलों का वो उभार किया है। मेरे दिल में भी ये भी आई कि भाई मेरे पिताजी का उभार यही सरकार कर सकती है और किसी के बस की बात भी नहीं है।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ जी, इसमें हाँ डायरी में ये हाँ सरकारी डायरी में 17/4/1945 लिखा हुआ है ये डेट वगैरह।
तो कुछ और बताना चाहेंगे? डायरी में, सरकारी डायरी है
हाँ जी, हाँ जी,
ये, उस समय की लिखाई है, ये आप दिखा देते हैं हम आपको तस्वीरों में, देख लीजिए कैमरे में हिमांशु, क्योंकि स्याही भी फीकी पड़ चुकी है, पेज भी मैले कुचले हो चुके हैं, अपने आप कट कट के फट फट के काफ़ी ख़राब हालत है। क्योंकि 100 साल पुरानी डायरी अगर हम दिखाते हैं तो ये भी हिम्मत की दाद देनी पड़ेगी। डायरी संभाल के रखी है और इसमें कई और लोगों के नाम भी हैं जो अब तो इस दुनिया में नहीं हैं, लेकिन इनके साथी रहे हैं। जी कुछ और कहना चाहेंगे, क्या कहना चाहेंगे? पिताजी को कब आपको पता चला और पिताजी ने आपके सामने क्या क्या बताया?
मेरे को पूरा इन्होंने इतिहास बताया। ये 1941 में भर्ती हुए थे कानपुर से। कानपुर में ये सेकंड पंजाब रेजिमेंट में भर्ती हुए थे। पहले हरियाणा, हिमाचल और पंजाब एक ही स्टेट थी पंजाब, उसमें ये थे, तो उसमें पंजाब रेजिमेंट में भर्ती हुआ करते। लेकिन फिर अंग्रेजों ने सेकंड वर्ल्ड वार की तैयारी चल रही थी, जातिगत के आधार पर रेजिमेंट खड़ी की थी 1943 में। ये ट्रेंड थे पहले से, ट्रेंड और सीनियर होने के नाते फटाफट इनको फर्स्ट चमार रेजिमेंट का हवलदार बना दिया गया। और वो फिर लड़ाई के लिए सेकंड वर्ल्ड वार के लिए कोहिमा, इम्फाल इधर भेज दिया।
जैसे लड़ाई खत्म हुई है, खत्म होने के बाद में इधर आए हैं ये घाट के ऊपर। वहाँ एक मेजर अंग्रेज था जो रोब नाम का था, मेजर रोब साहब, ये मेरे पिताजी बताते थे मेरे को। उन्होंने हुक्म दिया आकि हवलदार चुन्नीलाल तुम सुभाष चंद्र बोस को गिरफ्तार करो, सुभाष चंद्र की सेना आ रही थी। तो इन्होंने मना कर दिया कि भाई मैं सुभाष चंद्र बोस पे हथियार नहीं चलाऊंगा, या तो सुभाष मेरे को मारेगा या मैं सुभाष को मारूंगा। आप तो अंग्रेज हो, चले जाओगे, तुम भाई से भाई को मरवा रहे हो। उस अंग्रेज अफसर ने इन्होंने इसको दी गाली और इसने उठा के राइफल इसको दी गोली, अंग्रेज अफसर को मार दिया इन्होंने। विद्रोह हो गया जी, कुछ मारे गए, कुछ पकड़े गए, कुछ भगोड़े हो गए। ये सैंतालीस थे जो जेल में डाले गए, अयोध्या जेल में रहे हैं ये, उन्नीस सौ इक्यावन में छोड़े हैं। उसके बाद डेली पिटाई का पीरियड होता था शाम को, और बीस किलो गेहूं जेल के अंदर पीसे जाते थे। जब देश आजाद हो गया तब उनके बाद में इनको छोड़ दिया कि भाई ये, और यहाँ हमारे जो बुजुर्ग थे वो अनपढ़ थे बेचारे, ये सोचे भाई इसने खून कर रखा, अगर दोबारा कभी रिपोर्ट करेंगे तो ये फिर इसके साथ सजा हो जाएगी, फिर जेल में दे देंगे।
यानी कि डर भय बना था कि दोबारा से अब भी डर बना हुआ।
अभी तक डर बना था, अभी भी डर बना हुआ था। ये तो मैंने थोड़ा सा
तो ये इनके बेटे मेरे साथ खास बातचीत में बातचीत कर रहे हैं और ये बता रहे हैं कि अब भी डर बना हुआ था पिताजी को भी कि दोबारा से जेल में ना दे दें, क्योंकि बुजुर्ग हैं, आखिरी समय है, काफ़ी उम्र हो चुकी है, एक सौ छह वर्ष की छोटी उम्र नहीं होती है, लेकिन यातनाएं झेली हैं, कोड़े खाए हैं, भूखे रहे हैं, यानी कि अंग्रेजों ने जो भी कुछ बन पाया वो इनको प्रताड़ित करने के लिए भरकस कोशिश की, क्योंकि एक अंग्रेज को इन्होंने मार दिया था। और उसके बाद ये अयोध्या जेल में जेल काटी है चार वर्ष तक, साढ़े चार साल तक जेल में रहे हैं ये।
साढ़े चार साल।
उसके बाद भारत आज़ाद होने के बाद ये छोड़ दिए गए, लेकिन छोड़ने के बाद ऐसे बहुत व्यक्ति थे जो आज तक उनके कुछ मिल नहीं पाया, कोई कागज कुछ पता नहीं चल पाया, कुछ मिले उनको मान सम्मान सरकार ने दिया। तो आज एक बेटा खुद अपने पिता के लिए मान सम्मान के लिए खड़ा है, पिता चारपाई पे है, आखिरी सांसें हैं, क्योंकि एक सौ छह वर्ष काफ़ी लंबी उम्र होती है। सरकार से भी गुहार लगा रहा है कि फर्स्ट चमार रेजिमेंट के फर्स्ट हवलदार हवलदार चुनीलाल एक सौ छह वर्षीय आखिरी समय में चाहते हैं कि पिताजी को मान सम्मान दिया जाए। और मान सम्मान के साथ साथ हमको बताते चलें कि यहाँ पे गवर्नर साहब आए थे, पूर्व ये गवर्नर थे डॉक्टर सत्यदेव नारायण आर्य, और ये भोजावास आईटीआई का उद्घाटन करने पहुंचे थे।
उन्नीस सात दो हज़ार उन्नीस को सम्मानित किया था उस समय पूरे स्टेज के ऊपर, और सम्मानित भी इस तरीके से किया गया था चांदी के मुकुट के साथ। ये तस्वीरों में देख लीजिए, मेरे साथ बाकायदा पगड़ी है, पगड़ी के साथ चांदी का मुकुट है। उस समय भी इन्होंने आस थी कि आखिरी जो सदस्य है रेजिमेंट का वो कहीं ना कहीं उनको मान सम्मान मिल पाएगा, लेकिन वो बीच में अधूरा रह गया। उन्नीस सौ तैंतालीस से उन्नीस सौ छियालीस तक ChamarRegiment रही थी, उसके बाद ये तोड़ दी गई थी। मैं फिर कहता हूँ, जो समाज शहीदों को भूल जाता है वह कायम नहीं रह सकता। हमें हमेशा शहीदों का मान सम्मान करना चाहिए। किताब भी छपी है ChamarRegiment पे, किताब का नाम है ChamarRegiment. और पहले मैं जो मान सम्मान मिला है वो दिखा देता हूँ। हवलदार चुनीलाल जी अभिनंदन, यह देख लीजिए। मान सम्मान समाज ने कोई कोर कसर नहीं छोड़ी, परंतु सरकारें आती गई जाती गई, बड़े नेता आए, बड़े मुख्यमंत्री आए, बड़े संतरी आए, बड़े विधायक आए, लेकिन सब ने अपनी अपनी रोटी सेकी, वोट लिए और चलते गए। लेकिन चुन्नीलाल के बारे में किसी ने नहीं सोचा। ना तो इन्होंने पैसा मांगा था, ना इन्होंने गाड़ी मांगी थी, ना इन्होंने कोई सोना मांगा था, ना हीरे जवाहरात। सिर्फ इन्होंने एक चीज़ मांगी थी कि मेरा नाम भी किताबों में छपे, मेरा नाम भी अमर हो और मेरा नाम भी शहीद के दर्जे में आए। क्योंकि जो यात्रा इन्होंने जेल में रह के झेली हैं, ये मैं मान सम्मान दिखा रहा हूँ। समाज की तरफ से कोई कोर कसर नहीं छोड़ी गई, परंतु कहीं ना कहीं उपेक्षा का शिकार रहा है सरकारों का। नेता आते हैं, वोट लेते हैं, चलते बनते हैं, लेकिन किसी के बारे में सोचते तक नहीं हैं। हिमांशु लांबा तस्वीरों में दिखा पा रहे हैं आपको जो मान सम्मान मिला है वो देख लीजिए तस्वीरों में, क्योंकि हम आपको वो चीज़ दिखा रहे हैं जो मान सम्मान मिला है इनको। और गवर्नर साहब ने यहाँ पे आके बाकायदा मान सम्मान किया था। ये भी मान सम्मान के स्वरूप में इनको मिला है। लेकिन अगर देखा जाए तो भीमराव अंबेडकर जी थे, उनसे पहले के हवलदार चुन्नीलाल फाइटरमैन रह चुके हैं, तो इनको तो मान सम्मान पहले ही मिलना चाहिए था। ये बाकायदा अखबारों में भी काफ़ी सुर्खियाँ बटोरी हैं हवलदार चुन्नीलाल जी ने, क्योंकि गवर्नर साहब बाकी नेता, लेकिन किसी ने इनकी तरफ सम्मान दिलाने के लिए कोई कोर कसर कोई वो नहीं की। ये देख लीजिए। बाकी मंसूर में थोड़ा सा खड़ा होके चुन्नीलाल जी को दिखाया जाए।
इधर आके थोड़ी सी गौर से तस्वीरों में लिया जाए। ये चुन्नीलाल जी हैं, थोड़ा सा बोल पाएंगे?
मुश्किल है साहब हमें।
थोड़ा सा बोल दो।
हाँ, आपकी रेजिमेंट के बारे में पूछ रहे हैं साहब,
हाँ,
चमार रेजिमेंट के बारे में पूछ रहे हैं। हाँ, कितना नंबर था आपका?
कौन है? हाँ,
हवलदार चुन्नीलाल जी,
हाँ जी।
आपको एक बड़ा मान सम्मान देगी सरकार। कितने साल जेल में रहे आप वहां पे?
अच्छा,
आपके नंबर कितने थे?
मेरा नंबर पच्चीस पाँच एक।
तो अंग्रेजों ने काफी दुखी किया आपको उस समय, कोड़े मारते थे, आटा चून पिसवाते थे आपसे।
हाँ जी।
अंग्रेज आपसे चून पिसवाते थे, कोड़े मारते थे जेल में। साढ़े चार साल जेल काटी आपने।
हाँ।
मारते थे
हाँ।
और आटा पीसते थे वहां जेल के अंदर। अच्छा, सुभाष चंद्र बोस जी आपको मिले? अंग्रेजों ने क्या कहा? आक इनको पकड़ो, गोली मारो।
हाँ।
तो आपने फिर मना कर दिया उन लोगों को, अंग्रेजों को।
सुनता भी नहीं है, समझते भी नहीं,
हम्म,
नहीं, पहले मना नहीं किया, मना तो बाद में किया।
मिक्स हो रहा है,
हम्म।
जब
तो सरकार को कुछ कहना चाहोगे? मान सम्मान आपको सरकार दे। चमार रेजिमेंट के सबसे पहले हवलदार चुनीलाल हैं आप। कुछ सरकार को कहना चाहोगे? प्रधानमंत्री मोदी जी को कुछ कहना चाहेंगे?
ये,
आज मेरे को मान सम्मान मिले, 106 साल का हो चुका हूं मैं।
ये मैं समझ
समझ में नहीं बनता।
हम्म,
पाया।
आइए जी बैठिए। तो हमारे साथ तस्वीरों में देख लीजिए, चुन्नीलाल हवलदार जी मेरे साथ उपस्थित है खास बातचीत में। देश के पहले हवलदार चमार रेजिमेंट के, और पहले ही ऐसे शख्स हैं जो अब तक जिंदा हैं, सब गुजर चुके हैं, एकमात्र ये बचे हैं। और ये भी चाहते हैं कि मैं मरने से पहले वो मान सम्मान मुझे मिले जो अंग्रेजों ने मुझे दंड दिया था, कोड़े दिए थे, यातनाएं दी थी, तो जाते जाते सरकार मुझे भी मान सम्मान दे और मेरा नाम भी कहीं ना कहीं किताबों में आए। और हिमांशु लांबा आपको दिखा रहे हैं, 106 वर्ष से चुन्नीलाल जी हैं और चमार रेजिमेंट के पहले हवलदार हैं ये। इनके बेटे से बातचीत करवा चुके हैं। सरकारें आई और गई, आई और गई, आई और गई, लेकिन किसी ने इनके बारे में नहीं सोचा। लेकिन अब इनको आस है कि ये मान सम्मान इसी सरकार में हमें ज़रूर मिलेगा मेरे पिताजी को, जिससे ये भी और हम भी शान से जी चुके कि भारत की आज़ादी में मेरे पिता का भी बड़ा सहयोग था और छाती ठोक के हम भी कहें कि आज़ादी में उस समय हमने लड़ाई लड़ी थी। हम सिर्फ चुन्नीलाल जी को जाते समय इनको शहीद और इनको स्वतंत्रता सेनानी का दर्जा जरूर मिलना चाहिए, पुरजोर मांग हमारी है। जी आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं ये कहना चाहता हूँ साहब, मेरे पिताजी को ये सम्मान मिलना चाहिए, ये हकदार हैं और पूरे देश के अंदर चमार रेजिमेंट का एक ही मात्र एक जीवित सिपाही है ये। ये देश के लिए भी गौरव की बात रहेगी, इस सरकार के लिए भी गौरव की बात।
रामनाथ कोविंद जी आ रहे थे महाई महिम हमारे, तो फिर वजह क्या रही? पूरी सिक्योरिटी पैमाना तय कर लिया गया था यहाँ पे सब,
हाँ, ये उसके बाद में कोरोना का चक्कर लग गया, उसके बाद सब काम खत्म हो गया जी। कोरोना नहीं, मैं नहीं मिला साहब, मैं कभी
तो उसके बाद आप कभी जाके मिले पिताजी को? तो अभी कोशिश करेंगे मिलने की उनसे,
जरूर मिलेंगे साहब।
क्योंकि अगर राष्ट्रपति तो नहीं है लेकिन पावर उतनी ही है उनके पास आज भी, क्योंकि उपराष्ट्रपति हो चुके, चलो कोई नहीं, वो पूर्व राष्ट्रपति लगते हैं लेकिन पावर तो है ना।
आज, आज हाँ, पावर है साहब, बीजेपी सरकार है उसके अंदर।
क्या उनसे अभी मिलने की कोशिश करते हैं?
हाँ करेंगे साहब, बिल्कुल करेंगे। हाँ जी।
तो आप लोगों को धन्यवाद और चुन्नीलाल जी हवलदार जी को सैल्यूट करते हैं। जल्दी ही सरकार के आला नेता, विधायक, लोकल सब देख रहे हैं, सुन रहे हैं, स्वतंत्रता सेनानी का दर्जा हमारे वीर सिपाही हवलदार चुन्नीलाल को जरूर मिलना चाहिए। तो हमारे साथ यहाँ गांव के प्रबुद्ध बुद्धिजीवी भोजावास के सनोज यादव हैं, एक्टिव हैं, युवा हैं, इनसे भी जान लेते हैं चलते चलते हवलदार चुन्नीलाल के बारे में इनकी क्या राय है, क्योंकि मान सम्मान सबको मिलना चाहिए, सबका हक होता है स्वतंत्रता सेनानी का दर्जा। तो क्या कहते हैं सनोज यादव साहब?
देखिए Munna Lamba जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। सैनिक पूरे देश का होता है, न उसकी कोई जात होती है न धर्म होता है। उसकी जात और धर्म सिर्फ एक ही होता है, देश की सुरक्षा। और देश के सम्मान में जितना हो सकता है एक सैनिक अपने तन, मन और शरीर से करने की कोशिश करता है। जो सम्मान एक सैनिक को मिलना चाहिए वो हर सैनिक के लिए बराबर मात्रा में होना चाहिए। जैसा कि स्वतंत्रता सेनानियों को सम्मान मिला हुआ है, वैसे ही हमारे गांव के रहने वाले हवलदार चुन्नीलाल जी स्वतंत्रता सेनानी रह चुके हैं, वो सम्मान उनको भी मिलना चाहिए। जो मान सम्मान भारत सरकार इनको अभी तक दे पाई है, हम भारत सरकार से अनुरोध करते हैं कि उस मान सम्मान को और बढ़ाकर इन्हें स्वतंत्रता सेनानी का दर्जा दिया जाए। लेकिन एक सैन-, सैनिक के सम्मान में कोताही बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए और इसके लिए हम संघर्ष कर रहे हैं और आगे करते रहेंगे। जय हिंद, जय भारत।
तो हमारे साथ सनोज यादव गांव के, पूरा गांव, पूरा क्षेत्र, पूरा महेंद्रगढ़ जिला कहीं ना कहीं खुशी भी है, क्योंकि सरकार से पूरी आस है कि हवलदार चुन्नीलाल स्वतंत्रता सेनानी का दर्जा इनको सरकार ज़रूर देगी, क्योंकि इनको काफ़ी आशा है। इनके बड़े बेटे ने भी मोदी जी पे बड़ी आस जताई है। उन्होंने कहा है कि इस सरकार से हमें अपेक्षा है काफ़ी कि मेरे पिताजी को आखिरी क्षणों में, क्योंकि 106 साल काफ़ी होती है, एक साल छः महीने दो साल के ज़्यादा से ज़्यादा, तो इससे पहले इनको मान सम्मान मिल जाएगा, इनको बड़ी आस है। तो क्या कहेंगे जी?
देखिए लांबा जी, आपके Haryananews 24 का यहाँ पहुँचने पर धन्यवाद करते हैं। मेरी तो मांग ये है कि जैसे कि 70 साल तक चुन्नीलाल जी का इतिहास दबा रहा, माननीय मोदी जी के नेतृत्व में केंद्र में जो सरकार बनी, इन्होंने जेएनयू में चमार रेजिमेंट शोध पर चेयर डाली और इस पर शोध भी कराया जा रहा है, जो हिमाचल से सतनाम सिंह इस पर शोध कर रहे हैं और चमार रेजिमेंट के बारे में काफ़ी इतिहास उनको मिला है। तो हम तो ये मांग करते हैं कि चुन्नीलाल जी को सम्मान फ्रीडम फाइटर का देना चाहिए और इनको फ्रीडम फाइटर घोषित करने पर, इनको सम्मान देने पर देश के युवाओं में जोश आएगा और भारत माता की रक्षा के लिए, देश की रक्षा के लिए युवाओं में जोश आएगा। हमें मोदी जी पर और माननीय राजनाथ जी पर और सरकार पर हमें पूर्ण विश्वास है कि जल्दी इनकी उम्र को देखते हुए स्वतंत्रता सेनानी का दर्जा अवश्य मिलेगा।
थैंक यू साहब। तो सभी इन बातों के साथ मैं Munna Lamba, मेरे सहयोगी हिमांशु लांबा के साथ Haryananews 24। नमस्कार, जय। आप देख रहे हैं Haryananews 24, जहां हर खबर मिले सच के साथ।